अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। I am Mohammad Javed Hashmi. मैं आप लोगों को welcome करता हूं Educators Preparation के फिफ्थ लेक्चर में। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ग्रेड फाइव की जो मैथमेटिक्स है वो हमने एंड कर दी थी, वो हमने उसका टेस्ट भी कंडक्ट कर लिया था। और उसके बाद हमने जो सिक्स ग्रेड है उसके हमने फर्स्ट सिक्स चैप्टर जो हैं उनको भी हमने रिव्यू कर लिया था। तो ये जो हमने बुक चूज की हुई है ये बुक बहुत ही आसान है, इसमें बस मेन कॉन्सेप्ट दिए गए हैं। यूँ नहीं कि हम बड़ी बड़ी बुक्स जो हैं वो पढ़ते रहेंगे, ऐसा काम यहाँ पर नहीं है, बस मेन कॉन्सेप्ट होना चाहिए। तो आज का जो टॉपिक है वो है फाइनेंशियल अरिथमेटिक। तो उसमें सबसे पहले परसेंट की बात की गई है। आपको पता है कि परसेंट ये होता है कि हम आउट ऑफ हंड्रेड की बात करते हैं, मतलब out of hundred, one out of hundred का मतलब है तो वन परसेंट है, फोर आउट ऑफ हंड्रेड का मतलब है तो फोर परसेंट है। इसी तरह आ, हम क्या कहते हैं कि वन आउट ऑफ ट्वेल्व का मतलब है ट्वेल्व में से वन है। तो अगर हमने परसेंट की बात करनी है तो फिर हम आउट ऑफ हंड्रेड लेंगे, तो हम परसेंट की बात करेंगे तो ये भी परसेंट में आएगा, ये भी परसेंट में आएगा। तो परसेंट को आप जानते हैं, इतनी कोई मच डिफिकल्ट बात नहीं। अब बात यह है कि हम परसेंटेज को हम डेसिमल में कैसे, मतलब डेसिमल फ्रैक्शन में हम कैसे चेंज करें उसे। तो सिंपली यही है कि हम उसमें क्या है कि डेसिमल पॉइंट ऐड कर दिया करते हैं। वो आप लोगों को आता है, इतना कोई मुश्किल बात नहीं, वो आप कर सकते हैं, यहाँ से भी देख सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है रिव्यू करना कि हमने कौन कौन सा कंटेंट करना है और कौन कौन सा कंटेंट जो है वो हमारे टेस्ट के लिए क्या कहते हैं कि इम्पोर्टेंट है, वीकेंड में कौन कौन सा हम कंटेंट देंगे। बाकी आप लोग इसे पढ़ना जानते हैं। अब हम conversion of decimal to percentage हम वो भी कर सकते हैं कि अगर कोई डेसिमल है तो ये देखें डेसिमल है, सबसे पहले तो इसका डेसिमल पॉइंट करके ख़त्म करके इसे डिनोमिनेटर में वन लगाकर जितने डेसिमल डेसिमल के बाद डिजिट आ रहे हैं उतने जीरोस लगाया करते हैं। तो हम इसको क्या, क्या करते हैं कि फिर अगर फिर हम जो मेथड यूज करके हम नीचे हमारे पास हंड्रेड होना चाहिए डिनोमिनेटर में, तो फिर हम उसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकते हैं।
और उसके बाद अब आ रही है कि सेलिंग प्राइस क्या होती है, कॉस्ट प्राइस क्या होती है, प्रॉफिट क्या होता है, लॉस क्या होता है, डिस्काउंट क्या होता है। तो सेलिंग प्राइस यहाँ पर सेलिंग प्राइस लिखी गई कि उसका फार्मूला हम उसको हम जो नोटेशन होगी वो हम एस डॉट पी से उसको डिनोट करेंगे। और बाकी आपको पता है कि कोई चीज़ जब वो सेल की जाती है तो जिस प्राइस पर उसको सेल किया जाता है वो सेलिंग प्राइस कहलाती है। उसके बाद प्रॉफिट की बात आ रही है तो प्रॉफिट क्या है? प्रॉफिट ये है कि जो हमने कोई चीज़ खरीदी है उसकी जो कास्ट होगी उसको अगर सेलिंग प्राइस में से निकाल दें तो जो हमारे पास वैल्यू आ गई उसको हम प्रॉफिट का नाम देते हैं, वो प्रॉफिट होता है। और अगर हम प्रॉफिट को परसेंटेज में निकालना चाहें तो वो हमारे पास फार्मूला ये है कि प्रॉफिट न्यूमरेटर में प्रॉफिट होगा, डिनोमिनेटर में क्या होगा, कॉस्ट प्राइस होगी, उसको हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये है। और इसी तरह आ, क्या है कि अगर लॉस की बात हो रही है, लॉस उससे क्या है अपोजिट है। अब वो उसमें हम सेलिंग प्राइस में से कास्ट प्राइस निकालते थे, अगर हमें लॉस आ गया तो फिर लॉस निकालने के लिए हम कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस निकालेंगे, तो रिमेनिंग जो बचेगा वो हमारा लॉस्ट होगा। और लॉस्ट का भी ये फार्मूला परसेंटेज में है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर बाकी वही रहेगा जो हमारे पास जहाँ पर प्रॉफिट लिखा जाता था वहाँ पर लॉस आ जाएगा, ये है। और उसके बाद ये एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज मैंने देखी है, इतनी मुश्किल नहीं है, ये आप लोग कर सकते हैं, ये आप लोगों ने खुद करनी है। तो ये जो होगी ये टेस्ट का हिस्सा होगी इंशाल्लाह। और ये क्या कहते हैं कि एनटीएस के हवाले से भी ये क्वेश्चन थोड़े अहम होते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम अलजब्राइक एक्सप्रेशन की बात करते हैं कि अलजब्राइक सेंटेंस क्या होता है। तो अब आप अगर यहाँ पर देखें तो एक टर्म यहाँ पर लिखी गई सेवन एन प्लस टू। यहाँ पर आप अगर आप एन देखें तो एन एक वेरिएबल के तौर पर लिया गया है, सेवन उसका कोएफिशिएंट है और जो टू है वो एक कांस्टेंट है। तो ये जो टू है वो कांस्टेंट कहलाएगा और एन क्या है वेरिएबल कहलाएगा, और जो सेवन है वो कोएफिशिएंट कहलाएगा वेरिएबल का। वेरिएबल के साथ जो भी मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं नंबर वो क्या कहलाते हैं, वो उसके कोएफिशिएंट कहलाते हैं, वो कांस्टेंट्स होते हैं। अच्छा, उसके बाद कांस्टेंट की बात हो रही है तो ये मुझे लगता है समझाने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को पहले पता है कांस्टेंट वैसे ये दिए गए, ये देख लें, ये कांस्टेंट्स हैं। और उसके बाद कि क्या कहते हैं कि mathematical operation is called operation, ये देखें ऑपरेशन की बात और इसमें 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 उन्होंने अरिथमेटिक ऑपरेशन की बात की है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन और उसके बाद क्या है कि डिवीजन, और उसके बाद उसने बात की मल्टीप्लिकेशन। वेरिएबल का आपको पता है, वो बताने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद कोएफिशिएंट का भी आपको पता है कि वेरिएबल के साथ जो मल्टीप्लाई हो रहा होता है उसको क्या कहते हैं, उसको कोएफिशिएंट कहते हैं, अगर हमारे पास कोई भी अलजेब्राइक टर्म है तो उसमें। और ये देखें उन्होंने एग्जांपल्स भी बहुत अच्छी अच्छी यहाँ पर दी हुई हैं ये।
और अलजब्राइक एक्सप्रेशन क्या होता है? अलजब्राइक एक्सप्रेशन एक ऐसा एक्सप्रेशन होता है कि वो अगर क्या है कि कहते हैं कि एनी न्यूमेरिकल वेरिएबल और combination of numerical and variable connected by one or more mathematical expression is known as algebraic expression. ये देखें अलजब्राइक एक्सप्रेशन लिखे हुए हैं, ये सारे अलजब्राइक एक्सप्रेशन कहलाते हैं। तो उसके बाद मोनोमियल की बात आ जाती है। तो ऐसा हमारे पास अलजब्राइक एक्सप्रेशन जिसमें सिर्फ और सिर्फ वन टर्म मौजूद हो उसको मोनोमियल कहेंगे। ये वाला, ये देखिए इसमें सिर्फ वन टर्म है, इस ये मोनोमियल है, लेकिन इसमें टू टर्म है, इसमें ये मोनोमियल नहीं होगा, मोनोमियल सिर्फ ये एक ही होगा। उसके बाद बाइनोमियल, बाइनोमियल ऐसा अलजब्राइक एक्सप्रेशन जिसमें टू टर्म्स हो, ये देखें इसमें टू टर्म्स है तो इसको हम बाइनोमियल कह सकते हैं। और उसके बाद ट्राइनोमियल जिसमें थ्री टर्म्स आ जाएंगे, जाहिर बात है कि उसको हम ट्राइनोमियल कहेंगे। और उसके बाद अलजब्राइक सेंटेंस की बात आ रही है कि अलजब्राइक सेंटेंस एक ऐसा सेंटेंस होता है कि जिसमें अलजब्राइक एक्सप्रेशन को कॉम्बिनेशन यूज़ किया जाता है, उसको अलजब्राइक सेंटेंस के तौर पर लेते हैं। और उसमें क्या होता है कि एक इक्वालिटी का साइन आ सकता है। ये देखें जिस तरह के हमने इक्वेशन लिखी है, ये एक अलजब्राइक सेंटेंस है। और उसके बाद स्टेटमेंट्स क्या होते हैं? स्टेटमेंट्स वो होते हैं जो अलजब्राइक सेंटेंस होते हैं, उसके बारे में ना इंफॉर्मेशन, जैसे कहते हैं कि ये ये ट्रू सेंटेंस है, ये फॉल्स सेंटेंस है, ये चीज़ें स्टेटमेंट्स कहलाती हैं। उसके बाद ओपन स्टेटमेंट क्या होती है? ओपन स्टेटमेंट एक ऐसी स्टेटमेंट होती है जो कि whether it is known as open statement, तो जिसमें कोई इंफॉर्मेशन ना हो कि ये ट्रू है या फॉल्स है, तो उसको ओपन स्टेटमेंट कहते हैं। जैसे ये है, ये देखिए इसमें कोई डिसीजन नहीं लिया जा सकता क्योंकि एक्स की वैल्यू अगर हम यहाँ पर सेवन कर दें फिर ट्रू है, अगर सेवन नहीं तो फिर ट्रू नहीं है। ये तो फिर कंडीशन पर डिपेंड करेगा, लेकिन यहाँ कंडीशन नहीं लगी, ये ओपन स्टेटमेंट है। और लाइक टर्म क्या होती है? लाइक टर्म वो होती हैं जिसमें एक जैसे वेरिएबल्स हों। जैसे कि अगर हमारे पास ये एक ए, क्या कहते हैं कि एक ये हमारे पास अलजेब्राइक एक्सप्रेशन है, तो इसमें अगर हम देखें तो वेरिएबल किस किस के सेम है, एक फाइव के साथ वेरिएबल सेम है, एक टू के साथ वेरिएबल सेम है, एक एट, ये तीनों के वेरिएबल वाई हैं, तो ये ये लाइक टर्म कहलाती हैं। अनलाइक टर्म वो होती हैं जिनके वेरिएबल सेम नहीं होते। जैसे कि अगर आप ये देखें टू एक्स है और फाइव वाई है, ये इस अलजेब्राइक एक्सप्रेशन में ये दोनों अनलाइक टर्म्स हैं एक दूसरे के लिहाज से। और उसके बाद ये जो है ये ये एक्सरसाइज आप लोगों ने खुद करनी है।
और ये एक्सरसाइज भी बहुत बड़ा क्या कहते हैं कि हिस्सा होगी टेस्ट का। उसके बाद लीनियर इक्वेशन की बात आ जाती है। लीनियर इक्वेशन एक ऐसी इक्वेशन होती है जिसमें अलजबराइक एक्सप्रेशन के के दरमियान एक इक्वालिटी का साइन आ जाए और उसमें जो क्या कहते हैं कि जो हमारे पास वेरिएबल्स उनकी पावर वन हो। बाकी आप यहाँ से अलजबराइक इक्वेशन की डेफिनेशन वगैरह पढ़ सकते हैं और ये एक अलजबराइक इक्वेशन की क्या कहते हैं कि एक एग्जांपल दी गई यहाँ पर। और उसके बाद लीनियर, ये अलजबराइक इक्वेशन है और लीनियर इक्वेशन जो हम बात कर रहे हैं वो अब ये है लीनियर इक्वेशन। वो तो अलजबराइक एक्सप्रेशन के में इक्वालिटी का साइन आ गया तो अलजबराइक इक्वेशन है, लेकिन ये लीनियर इक्वेशन जो मैं कह रहा था वो ये है। इसकी एग्जांपल्स भी दी गई हैं और ये जो एक्सरसाइज है इसमें इतना कोई मुश्किल नहीं, इसमें वेरिएबल वगैरह की पावर क्या कहते हैं कि वैल्यू निकालनी होती है, बस इतने थोड़ा बहुत फैक्टराइजेशन आ जाएगी, वो आप लोगों ने खुद ही करनी है ये वाली। उसके बाद इंफॉर्मेशन हैंडलिंग। अब इंफॉर्मेशन हैंडलिंग क्या है कि हमारे पास डाटा होता है तो उसको हम क्या कर, कहते हैं कि उसको एक अच्छे तरीके से उसको अरेंज करना और ताकि हम किसी को अच्छी क्या कहते हैं कि उसके बारे में मालूमात फराहम कर सकें। जैसे कि हम कहते हैं कि किसी स्टूडेंट का रिजल्ट बनाना है तो फिर सबसे पहले उसका रोल नंबर लिखा जाएगा, उसका नेम लिखा जाएगा, उसका फादर नेम लिखा जाएगा, उसके सब्जेक्ट डिटेल लिखी जाएगी और वो जो उसको हमें रिजल्ट कार्ड देंगे वो एक इंफॉर्मेशन होगा। वो जो हम काम कर रहे हैं, वो जो हमारा प्रोसीजर है वो इंफॉर्मेशन हैंडलिंग कहलाता है। तो इंफॉर्मेशन कहते हैं, इंफॉर्मेशन हैंडलिंग का मतलब है कि डाटा को एक मुनज़्ज़म तरतीब में क्या करता है कि उनको तरतीब देना और वो ताकि हम दूसरे को एक इंफॉर्मेशन के तौर पर उसे क्या है कि फराहम कर सकें। और ये इतनी कोई मुश्किल नहीं, छोटी छोटी तारीफें लिखी गई हैं। जैसे कहते हैं numerical facts obtained from observation and experiments, ये लिखा हुआ है, is called, वो डाटा कहलाता है। और उसके बाद डाटा की कहते हैं कि डाटा की जो कहते हैं कि डाटा की टाइप्स होती हैं वो टू टाइप्स होती हैं, क्योंकि एक रॉ डाटा होता है, एक इंफॉर्मे इंफॉर्मेशन डाटा होता है। और उसके बाद in bar graph width of bar, ये कहते हैं कि लेस देन फर्स्ट बार होनी चाहिए। और उसके बाद क्या कहते हैं कि pie graph is also known as circular, हाँ पाई ग्राफ जो होता है वो सर्कुलर ग्राफ भी कहलाता है। ये देखें, ये आपके सामने ये पाई ग्राफ है, ये देखें इसको सर्कुलर ग्राफ भी कह सकते हैं। और उसके बाद sum of measures of angles in pie graph, उन सब का जो टोटल एंगल बनेगा ना आपके सामने, ये वो टोटल 360 डिग्री ही बनेगा। और इसी तरह से क्या है कि जो पाई ग्राफ होता है उसमें कहते हैं सेक्टर्स यूज होते हैं। ये जो ये जो ये जो खाने बने हुए हैं, ये एक सेक्टर, ये दूसरा सेक्टर, ये तीसरा, ये चौथा, चार सेक्टर्स है इसमें टोटल, ये सेक्टर्स कहलाते हैं। और उसके बाद बार ग्राफ जिसमें बार यूज होती हैं। उसके बाद सर्कल का, का तो आपको पता है कि सर्कल ग्राफ होता है कि उसमें उसमें भी क्या कहते हैं कि सेक्टर्स होते हैं। और उसके बाद graph show relationship between two different quantities, हाँ टू डिफरेंट क्वांटिटीज के दरमियान में रिलेशनशिप के लिए यूज होता है। और अगर हम डाटा को ग्रुप करते हैं तो ग्रुप डाटा कहलाता है। ये कोई मुश्किल चीज़ें नहीं हैं, ये आप लोगों ने खुद अब कर लेनी है। उसके बाद पेरीमीटर एंड एरिया की बात हो रही है, ये हमने सिक्स जो हमारे पास ग्रेड था उसमें पढ़ा था। उसमें हमने पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल भी पढ़ लिया था, एरिया ऑफ रेक्टेंगल पढ़ लिया था, पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर भी पढ़ लिया था हमने। और उसके बाद एरिया ऑफ स्क्वायर, हाँ ये भी हमने पढ़ लिया था। अब अल्टीट्यूड की बात होती है कि अल्टीट्यूड क्या है कि ये देखें, ये आपके सामने ये एक पैरेललोग्राम है। Altitude of a geometric figure is the measure of the shortest distance between the base and its opposite vertex. अब ये देखें कि ये जो है ये हमारे पास ये बेस है, ये जो नीचे वाली लाइन ये बेस है, और इसके अपोजिट में जो वर्ट क्या कहते हैं कि वर्टेक्स है, ये वर्टेक्स कहलाता है। ये जब दो लाइंस आपस में यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं ये वर्टेक्स है और इसके बिल्कुल अपोजिट है, तो इसको क्या कहते हैं कि अल्टीट्यूड कहते हैं। इसके डिस्टेंस को अब क्या कहेंगे, ये पूरा का पूरा डिस्टेंस जो है वो अल्टीट्यूड है। उसके बाद एरिया ऑफ पैरेललोग्राम जो क्या है कि अगर हमारे पास हाइट क्या है, हाइट एच हो, ये जो आप देख रहे हैं ये हाइट जो है वो एच है और बी बेस है, तो एरिया क्या होगा, वो इस हाइट और बेस को मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। और उसके बाद एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या है कि वो हाइट ज़रा base into one over two, मतलब वही पैरेललोग्राम वाला काम करना है, लेकिन एक एक्स्ट्रा काम करना है कि इसको वन ओवर टू से भी मल्टीप्लाई करना है। और उसके बाद एरिया ऑफ ट्रेपेजियम क्या, ट्रेपेजियम क्या होती है कि ट्रेपेजियम एक ऐसी शेप होती है, आप ये देखें कि ये एक ऐसी शेप है, इसको हम ट्रेपेजियम कह सकते हैं। ये देखें ये ट्रेपेजियम है। तो इसका जो हम एरिया निकालते हैं वो क्या होता है कि सम ऑफ बेसिस, तो जो बेसिस होती हैं उनको उनका सम करना है, एक ये बेस है एक ये बेस है, इनका सम करना है और इसको मल्टीप्लाई करना है अल्टीट्यूड। ये जो हमारे पास ये जो होगा ये वाला ये अल्टीट्यूड होगा, एच इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका एरिया निकल आएगा। बाकी इसको आप अच्छी तरह याद कर सकते हैं और इसकी एक्सरसाइज भी आप लोगों ने करनी है।
जो भी यहाँ पर दी गई हैं, कोई एक्स्ट्रा डाटा कोई भी नहीं दिया गया, यहाँ पर सारी बेसिक चीज़ें दी गई और सारी यूजेबल हैं। और थ्री डायमेंशनल सॉलिड की बात हो रही है कि जब थ्री डायमेंशनल स्पेस में कोई भी हमारे पास सॉलिड होता है तो उसको थ्री डायमेंशनल सॉलिड कहते हैं। और इसके जो अगर हम फेसेस कहें तो फेसेस टोटल इसके होते हैं सिक्स फेसेस होते हैं। बटम में होता है, टॉप में होता है, राइट में होता है, लेफ्ट में होता है और उसके बाद फ्रंट में होता है, एक बैक में होता है। उसके बाद वर्टिसेज की बात हो रही थी, इसका टोटल वर्टिसेज कितने होते हैं? एट होते हैं, आपके सामने ही हैं वर्टिसेज। वर्टिसेज टोटल इसके कितने होंगे? एट होंगे। एक ये वर्टेक्स है, एक ये वर्टेक्स है, ये है, ये है। इसी तरह बैक साइड से भी देखें तो फोर वर्टिसेज हैं, तो टोटल वर्टिसेज इसके एट हैं। और एज देखें तो एज इसके कितने हैं? ट्वेल्व हैं। और इसी तरह वॉल्यूम ऑफ क्यूब, वॉल्यूम क्या होती है? लेंथ ज़रा ब्रेड्थ ज़रा हाइट को कहते हैं। और क्यूबाइड का यहाँ इंफॉर्मेशन दी गई आपके सामने, क्यूबाइड है। तो उसके बाद rectangular faces, there are six rectangular, ये जो हमारे पास फेस बनते हैं ना, ये वाले, ये रेक्टेंगल होते हैं। तो ये हम, ये यहाँ पर सिक्स टोटल फेसेस हैं। और वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड वो पहले दिया गया है सारा कुछ। और आप लोगों ने ये एक्सरसाइज भी क्या करनी है कि खुद करनी है, इतनी कोई मच डिफिकल्ट नहीं होगी ये। बस वही इसका ए, क्या कहते हैं कि वॉल्यूम मालूम करना है। और उसके बाद ये अब हमने आज का जो लेक्चर होता है यहीं पर होता है। एंड इंशाअल्लाह ताला हम कल से ना सेवन्थ, सेवन्थ ग्रेड का जो मैथ है हम उसको करेंगे। तो आज के लेक्चर में से अगर कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं। ओके वेल, चलो ठीक है, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। प्रिपरेशन को जारी रखिए, मेरे लिए दुआ कीजिएगा, बाकी सब दोस्तों के लिए दुआ कीजिएगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।